दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे शख्स के बारे में जिसने यूपी की राजनीति में भूचाल ला दिया, जिसकी वजह से यूपी में पूरा दहशत का माहौल हुआ। यहाँ तक कि जो यूपी के सीएम थे योगी महाराज, उनको कसम खानी पड़ी कि मिट्टी में मिला देंगे। और जब ये शब्द बाहर निकल के आता है तो जितने अपराधी होते हैं, कुख्यात होते हैं, सब डर जाते हैं, क्योंकि लोगों को पता होता है कि जब भी इन्होंने कसम खाई है तो इन्होंने अपराधियों को मिट्टी में ही मिलाया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रवि और क्राइम वर्ल्ड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे शख्स के बारे में जिसने यूपी की राजनीति में भूचाल ला दिया, जिसकी वजह से यूपी में पूरा दहशत का माहौल हुआ। यहाँ तक कि जो यूपी के सीएम थे योगी महाराज, उनको कसम खानी पड़ी कि मिट्टी में मिला देंगे। और जब ये शब्द बाहर निकल के आता है तो जितने अपराधी होते हैं, कुख्यात होते हैं, सब डर जाते हैं, क्योंकि लोगों को पता होता है कि जब भी इन्होंने कसम खाई है तो इन्होंने अपराधियों को मिट्टी में ही मिलाया है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे Atiq Ahmad के बारे में, एक ऐसा कुख्यात अपराधी जिसे कुछ लोग मसीहा मानते थे, अपना रॉबिनहुड मानते थे, और जो सरकार है, जो गवर्नमेंट है, उसे एक अपराधी मानती थी, जो पांच बार इलेक्शन जीता, जिसके नाम पे, जिसके मरने के बाद पता चलता है कि ग्यारह हजार करोड़ की संपत्ति उसके पास है। लेकिन आखिर इसकी शुरुआत कैसे होती है? कैसे एक आठ साल का बच्चा जो जुर्म की दुनिया में कदम रखता है कोयले की चोरी से, और इतना बड़ा अपराधी कैसे बनता है और इतना ताकतवर कैसे बनता है? अपराध के साथ साथ उसके पास ताकत होती है राजनीतिक, जिसकी वजह से उसका कोई कुछ भी बिगाड़ नहीं पाता है। और डेढ़ सौ डेढ़ सौ के ऊपर केस होने के बावजूद भी एक भी केस प्रूफ नहीं हो पा रहे होते, मतलब प्रूफ नहीं हो पा रहे होते हैं। तो हम समझते हैं कि शुरुआत इसकी कैसी होती है। देखिए, इलाहाबाद में एक जगह है कसारी मसारी, वहीं पे इनका जन्म होता है दस अगस्त उन्नीस सौ बासठ। इनके जो पिताजी होते हैं फिरोज मोहम्मद, वो एक टांगा वाला होते हैं, टांगा चलाते हैं और घर का जीवन मतलब घर का मतलब व्यापन करते हैं। काफ़ी गरीबी होती है और उसी दौरान इनका जन्म होता है और धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं। इसके ये दो भाई और दो बहन होते हैं। अशरफ इसका जो भाई है, अभी आपने देखा कुछ दिन पहले उनका भी इनकाउंटर हुआ इन्हीं के साथ, इनकाउंटर मतलब शूट कर दिया गया गुंडों के द्वारा। तो ये दो होते हैं। अब क्या होता है कि अतीक धीरे धीरे बड़ा होता है और इसका थोड़ा सा माइंड पहले से ही अलग होता है। ऐसा नहीं था नॉर्मल इंसानों की तरह होता है ये, इसका थोड़ा सा आपराधिक टाइप का होता ही है। ये पढ़ने में काफ़ी कमज़ोर होता है। तो कक्षा आठ में जैसे ही पहुंचता है, वहाँ से कोयला चोरी, जो जो कोयला होता है उसकी चोरी करना शुरू कर देता है। लगभग उन्नीस सौ अठहत्तर के आसपास की बात है। अब इसको दिखता है कि यहाँ पे पैसा काफ़ी है, क्योंकि वहाँ से पैसा ही कमाता है, और फिर ये लगातार उसमें चोरी करना शुरू कर देता है और कक्षा दस में जाता है, वहाँ पे फेल हो जाता है। पढ़ाई में ज़्यादा मन लगता नहीं है इसको, मतलब क्लियर हो जाता है कि मुझे अब यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ करना है नहीं, ठीक है। अब क्या होता है, अब ये चोरी करते करते क्या होता है कि वहीं पे एक एमएलए मतलब एमपी होते हैं इसी की जगह वहाँ पे, तो उनके साथ ये बाउंसर का काम करने लगता है, उनसे जुड़ जाता है और बाउंसर का काम करने करने लगता है। ज़रा सोचिए, महज चौदह पंद्रह साल की उम्र रही होगी और बाउंसर का काम कर रहा है। अब ये धीरे धीरे अपना दबदबा बढ़ाने लगता है, क्योंकि इसको सीखने की बहुत ज़्यादा आदत थी। तो ये क्या है, पहले तो कोयला चोरी करता है, अब धीरे धीरे वसूली करना शुरू कर देता है, क्योंकि एमपी के साथ रहता है तो उसका नाम बन जाता है, लोग डरने लगते हैं और दुकानदारों से, अपने आसपास वालों से वसूली करने लगता है। 1978 से लेकर उन्नीस सौ तिरासी तक क्या होता है, ये खूब मतलब धीरे धीरे भी फैल रहा था ये। उसी जगह पे एक इंसान होता है, चांद बाबा जिनका नाम होता है। वो जो चांद बाबा होते हैं वो बम बनाने में काफ़ी माहिर होते हैं, मतलब वो बम बनाते फोड़ देते, ये था उनका एक गैंग था शौके इलाही, उसी के वो हेड थे जो चांद बाबा थे, वो गैंग काफ़ी ज़्यादा मशहूर था वहाँ पे। फिर अतीक को लगता है कि अब वहाँ बहुत हुआ, मुझे अपना कुछ करना चाहिए, मैं कुछ अलग मुझे करना चाहिए। तो चांद बाबा के बारे में इसको पता चलता है और यह चांद बाबा के गिरोह में जाके शामिल हो जाता है। और चांद बाबा का जो कारोबार होता है काफ़ी ज़्यादा फैला हुआ होता है, काफ़ी चारों तरफ फैला हुआ होता है, काफ़ी दबदबा होता है, काफ़ी डर भी होता है, क्योंकि चांद बाबा जो होता है वह तो लोगों को डराता था, मारता था, बम तो बनाता ही था। सबसे बड़ी चीज़ थी पॉलिटिकल सपोर्ट उसका उसके ऊपर बहुत हुआ करता था, इसी वजह से उसका दबदबा वहाँ पे बहुत ज़्यादा था। तो यह अतीक उनसे मिलता है, उनसे मिलकर काम करने लगता है, उनके अंडर में काम करने लगता है। और अंडर में काम करते करते क्या करता है, ये अपना दबदबा और बनाता है, हड़पना और लोगों को मारना, लोगों को जान से मारना। और उसी दौरान क्या होता है, पहली बार इसके ऊपर केस होता है जान से मारने की। अब केस होने के बाद क्या होता है, केस दब जाता है क्योंकि इसका सपोर्ट काफ़ी होता है। लेकिन फिर क्या होता है, इसके ऊपर पहली बार एनएसए लगता है। कहा तो यह भी जाता है कि जो यूपी में एनएसए लगा है पहली बार किसके ऊपर लगता है, Atiq Ahmad के ऊपर लगता है। Atiq Ahmad जेल में चला जाता है और उसी दौरान जो चांद बाबा होते हैं काफ़ी ज़्यादा पावर लगा के इसको बाहर लाते हैं। तो ये कहा जाता था कि इसको बाहर लाने में जो जो चांद बाबा हैं उनका काफ़ी बड़ा हाथ होता है। Atiq Ahmad बाहर आता है और फिर से चांद बाबा के अंडर में काम करता है। लेकिन एक चीज़ वो देखता है कि जो चांद जो चांद बाबा है, जो मतलब बम बनाने वाले हैं, वो बम तो बनाते थे, लोगों को मारते थे, लेकिन छोटे छोटे इलेक्शन भी लड़ते रहते थे। तो ये देखता है कि इलेक्शन लड़ने से क्या होता है कि जो हमारे अपराध होते हैं वो ढक दिए जाते हैं, उन अपराध को प्रूफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है और पॉलिटिकल सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा होता है। तो उसी दौरान क्या करता है, Atiq Ahmad भी अपना फैसला लेता है कि अब मैं क्या करूंगा, अब चांद बाबा के अंडर में काम न करके मैं खुद भी चुनाव लड़ूंगा और मैं अपनी दुनिया बनाऊंगा। जैसे ही चांद बाबा को यह बात पता चलती है, चांद बाबा को काफ़ी बुरा लगता है, लेकिन फिर भी Atiq Ahmad वहाँ से क्या लड़ता है, मतलब वहाँ पे लड़ता है। अब क्या होता है, जैसे ही वहाँ पे ये चुनाव लड़ता है ये जीत जाता है, ठीक है, 1979 की बात है, 89 की बात है, वहाँ पे ये जीत जाता है। और जैसे ही चुनाव जीतता है उसके बाद क्या होता है कि कुछ दिन बाद, कुछ दिन की कुछ दिन के बाद ही क्या होता है, चांद बाबा की हत्या कर दी जाती है। लोग ये कहते हैं कि क्या था कि ये सारा कारोबार समझ चुका था, इसके अंदर एक क्षमता थी चीज़ों को समझने की, इसने तुरंत चीज़ें समझ ली थी और चुनाव जीतने के बाद इसने चांद बाबा को खुद ही मरवा दिया था। और जो चांद बाबा का जो सारा प्रॉपर्टी था, जो सारा बिजनेस था, ये पूरा हैंड ओवर कर लेता है।
अब ये पूरा हैंडओवर कर लेता है। अब ये लगातार वहाँ से चुनाव लड़ता है और 2004 तक ये क्या होता है, लगातार वहाँ से चुनाव जीतता है, ठीक है। अभी वहाँ पे क्या था, फिर इसको जो मुलायम की सरकार होती है वहाँ से ऑफर आता है। ऑफर ये होता है कि तुम फूलपुर की सीट से वहाँ से संसदीय लड़ो, वहाँ से जीतो। अब फूलपुर की जो सीट है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जैसे आज बनारस है, बनारस से जैसे मोदी जी लड़ते हैं, ठीक है, मोदी जी जाने के बाद कोई और वहाँ से लड़े और बार बार जीते, तो वो जो जगह होती है, वो जो सीट होती है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। वैसे ही जो फूलपुर, फूलपुर की सीट थी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि वहाँ से बड़े बड़े नेता थे। जवाहरलाल नेहरू भी पहली बार वहीं से जीत के आए और वहाँ जाके आगे चल के प्रधानमंत्री बने। तो वो जो सीट थी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी और उसी सीट पर ये जीत के आता है। आप जरा सोचिए, पॉलिटिकल लोगों का सपोर्ट क्यों नहीं होगा, क्योंकि जो पॉलिटिकल पार्टी होती है वो तो चाहती है कि ऐसा नेता हो जो उनके लिए सीट निकाले। ये सीट निकाल रहा था, इसके पास पैसे थे, दबदबा था, तो जो पार्टी चाहती थी वो करके ये दे रहा था। तो फूलपुर की सीट से जीतता है, लेकिन जहां से वो लड़ रहा था, ठीक है, एमपी के लिए लड़ रहा था इलाहाबाद से, वहां पे क्या होता है कि जगह खाली हो जाती है। अब वो सोचता है कि जो मेरा गढ़ है ये खाली हो जाएगा, तो उसके लिए क्या करता है, अपने भाई अशरफ को लाता है। अब बोलता है तुम यहाँ से लड़ो। और दबदबा इसका ऐसा रहता था कि इसके सामने कोई खड़ा नहीं होता था, मतलब कोई खड़ा हुआ तो कहानी खत्म, ये चीज़ें थी। अब अशरफ वहाँ पे खड़ा होता है, लेकिन जैसे ही अशरफ वहाँ से खड़ा होता है, वहीं पे एक कैंडिडेट आता है राजू पाल, उसी के अपोजिट में वो खड़ा हो जाता है मायावती सरकार की तरफ से। अब यहाँ पे Atiq Ahmad का दिमाग खराब हो जाता है कि वो कैसे खड़ा हो गया, क्योंकि अभी तक उसको कोई चैलेंज करने वाला नहीं होता है। लेकिन जो, जो राजू पाल होता है वो भी इनकी ही तरह एकदम खतरनाक अपराधी होता है, क्योंकि उसके ऊपर भी मर्डर के काफ़ी सारे केस लगे होते हैं, काफ़ी ज़्यादा उसका भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट होता है, पॉलिटिकल सपोर्ट होता है उसके पास में, तो उसका भी काफ़ी दबदबा रहता है, कोई छोटा मोटा आदमी नहीं रहता है। अब जब वहाँ पे केस लड़ा जाता है तो जिनके भाई है अशरफ, वो केस हार जाते हैं और इससे Atiq Ahmad को बहुत ज़्यादा झटका लगता है। Atiq Ahmad को लगता है कि ये तो मेरी काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हो गई है, क्योंकि चुनाव में जब इंसान हारता है तो उसका दबदबा खत्म होता है। अब जैसे ही वो चुनाव जीतता है और कुछ टाइम बाद वो शादी कर लेता है, और लेकिन उससे पहले जो Atiq Ahmad गैंग है उसके ऊपर लगातार हमला करवाती रहती है, कभी बम से कभी गोलियों से, लेकिन दो तीन बार हमले के बाद भी जो राजू पाल होता है वो बच जाता है। फिर वो शादी करता है और शादी के आठ दिन बाद जो राजू पाल होता है वो मार्केट में जाता है और वहीं पे क्या होता है, उसकी दौड़ा के हत्या की जाती है। लोग बताते हैं कि हत्या ऐसी होती है कि लोगों के रूह कांप जाते हैं। पहले तो उसे वहाँ पे गोली मारी जाती है, सड़क पे गोली मारी जाती है, सबके सामने गोली मारी जाती है, वहाँ पे वो गिरता है। जब उसको हॉस्पिटल लेके जाया जाता है तो जो gangster थे जो आए होते हैं उनको लगता है कि शायद राजू पाल भी मरा नहीं है, तो सबके सामने 18 से 20 लोग जाते हैं हॉस्पिटल के अंदर जहाँ पे राजू पाल एडमिट होता है और उसको लगातार 18 गोलियां मारी जाती है और इस घटना से लोग दहल जाते हैं।
पूरा माहौल दहल जाता है और उस समय मुलायम सिंह, जो मुलायम सिंह थे उनकी सरकार होती है, ठीक है, तो बहुत कुछ हो नहीं पाता है। और उनकी जो पत्नी होती है उनके ऊपर काफ़ी आरोप लगते हैं, मतलब वो भी इनके ऊपर केस करती हैं, काफ़ी ज़्यादा आरोप लगते हैं। लेकिन और जो उमेश पाल थे वो विटनेस थे, उमेश पाल वहीं पे थे, उन्होंने देखा था। लेकिन होता क्या है कि उमेश का, उमेश पाल का ये भी कहना था कि जो Atiq Ahmad है 2006 में उनको किडनैप कर लेता है, काफ़ी ज़्यादा धमकाता है, इसी वजह से वो अपने जो जुबान होते हैं उसको वापस ले लेते हैं। अब दूसरी तरफ सीबीआई मांग की, मतलब सीबीआई जांच की मांग होती है, तो सीबीआई भी लगातार इसकी जांच करने लगती है, ठीक है, और वो जांच चलता रहता है। अब क्या होता है, 2007 आता है और 2007 में क्या होता है कि फिर से मायावती की सरकार आती है और वो फिर से जो जो राजू, राजू पाल की पत्नी होती है वो फिर से पूजा पाल आती है यहाँ चुनाव में लड़ने। और इस बार क्या होता है फिर दोस्तों, क्या पूजा पाल होती है वो फिर से खड़ी होती है अशरफ के अगेंस्ट, लेकिन इस बार क्या होता है कि अशरफ जीत, जीत जाता है। दूसरी तरफ केस चलता रहता है, केस चलता रहता है और 2008 में क्या होता है कि जो Atiq Ahmad होता है उसको जेल में बंद कर दिया जाता है। अब जेल में बंद करने के बाद उधर सीबीआई जांच चल रही है, उधर Atiq Ahmad जेल के अंदर बंद है। और होता क्या है कि Atiq Ahmad का दबदबा इतना ज़्यादा होता है कि जो वहाँ के पुलिसकर्मी होते हैं, जो उसके गार्ड होते हैं, वो बोलते हैं कि जब भी उसके पास जाया जाता था, उसको उसकी आंखों में देखा जाता था तो ऐसा लगता था कि उसकी आंखों में खून टपक रहा हो, ऐसा लगता था कि अभी वो किसी को भी जान से मार दे। खौफ इतना ज़्यादा कि पुलिसकर्मी उसके पास जाने से डरते थे। और जिस कोर्ट में इसकी सुनवाई होने वाली थी वहाँ के जो 10 जज थे उन्होंने सुनवाई करने से ही मना कर दिया। ये इसका खौफ था। खौफ इतना ज़्यादा होता है। फिर क्या होता है कि कुछ वक्त के बाद जो पॉलिटिकल चेंज आता है, उसके बाद क्या होता है, जब मुलायम सिंह की सरकार आती है उसके बाद 2012 में ये छूट जाता है। 2012 में छूटने के बाद ये एक गलती कर देता है। गलती तो इसने बहुत पहले की, मतलब बहुत सारी गलतियां की होती है, लेकिन एक गलती करता है 2012 में ये इलाहाबाद में जाता है यूनिवर्सिटी में, वहाँ पे हंगामा करता है। हंगामा इसलिए करता है क्योंकि दो स्टूडेंट होते हैं जो एग्जाम देने गए होते हैं और वो टाइम पे नहीं पहुँच पाते हैं, जिसकी वजह से उनको प्रवेश नहीं करने दिया जाता है। और उसी के चलते वो दोनों स्टूडेंट क्या करते हैं, Atiq Ahmad को बुलाते हैं और Atiq Ahmad आता है, वहाँ काफ़ी भगदड़ करता है और वहीं पे सीसीटीवी के कैमरे के अंदर जो एक वीडियो होता है वो कैद हो जाता है और वो वायरल हो जाता है। और इसी की वजह से फिर से Atiq Ahmad को क्या होता है, जेल जाना पड़ता है। जेल में रहता है, लेकिन वहाँ पे जेल में जाने के बाद कुछ गलती और भी कर देता है। गलती क्या करता है, एक मोहित जायसवाल करके एक व्यापारी होते हैं, ये उनको अपने जेल में अंदर बुलाता है। जाहिर सी बात है अगर इसकी पकड़ होगी, पुलिस से पकड़ होगी तभी ये उनको बुला पाया। जेल के अंदर बुलाता है और उनकी खूब धुलाई करता है, खूब उनको पीटता है और बहुत मारता है, बहुत पीटता है और उनकी जो 40 करोड़ की संपत्ति होती है उसको हड़प लेता है। इसी को देखते हुए जो मोहित जायसवाल होते हैं, जो मोहित होते हैं, वो क्या करते हैं, जाके एक केस दर्ज करते हैं और उनके ऊपर एक आरोप लगाते हैं कि उन्होंने मेरी संपत्ति जब्त कर ली है। इसी के देखते हुए क्या होता है, Atiq Ahmad के ऊपर और बड़ी कार्रवाई होती है और इसे जेल के अंदर और भी अच्छे तरीके से बंद कर दिया जाता है।
वहीं पे क्या होता है 2014 आता है और बीजेपी की सरकार आ जाती है 2017 में। अब ये क्या है, जेल के अंदर है। अब चीज़ें और ख़राब होने लगती हैं। ख़राब क्यों होती है? इसका दबदबा बढ़ता रहता है और ये वसूली की चीज़ें करने लगता है। ये देखते हुए सरकार क्या सोचती है, अगर ये ऐसा रहा, इस तरीके से यूपी का जो माहौल है वो ख़राब होगा और सरकार का नाम भी ख़राब होगा। इसी वजह से इसके ऊपर केस करके इसे कहाँ भेजा भेजा जाता है? साबरमती जेल गुजरात में भेज दिया जाता है। अभी आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि इसे गुजरात से ही लाया गया था। तो इसे गुजरात ही इस वजह से भेजा गया था ताकि माहौल ना खराब हो, सरकार का नाम ना खराब हो, क्योंकि ये रहेगा तो उत्पात मचाएगा ही मचाएगा, क्योंकि इस, इसकी इतनी पकड़ थी, पुलिस वाले डरते थे, तो जाहिर सी बात है जो ये कहेगा वही लोग करेंगे। अब यहाँ तक तो मामला चलो ठीक था इसके लिए, लेकिन दिक्कत कहाँ होती है? दिक्कत होती है चौबीस फरवरी के आसपास। वहाँ पे क्या होता है कि जो उमेश पाल होता है, जो विटनेस होता है, उसके ऊपर हमला होता है। लेकिन मैं आपको एक कहानी बताऊं कि जो जांच हो रही थी सीबीआई की, उसमें जो उमेश पाल है उसको विटनेस के नाम से हटा दिया गया होता है, क्योंकि जो उमेश पाल था ये एक विटनेस था जिसने देखा था, लेकिन उमेश पाल ही क्या करता था, अपनी जुबान से इधर उधर करता था, अपनी बात पे नहीं रहता था। उमेश पाल का ये कहना था कि 2006 में, जैसा कि मैंने आपको बताया था, 2006 में इसको किडनैप किया गया था, इसको हड़काया गया था, इसी वजह से अपनी जुबान को इधर उधर करता था, अपनी बात पे नहीं रहता था। तो 2022 में क्या था, इसको हटा दिया गया था। लेकिन फिर क्या, जब ये विटनेस था ही नहीं, उसके बावजूद भी क्या होता है कि 24 फरवरी के दिन क्या होता है कि जो अतीक के बेटे होते हैं असद, गुड्डू मुस्लिम, उसके ड्राइवर, ठीक है, ये लोग क्या होते हैं, सात लोग मिलके क्या होते हैं, जैसे ही उमेश पाल अपने गनर के साथ उतरता है, अपने घर में जाने वाला होता है, वहां पे बम फेंका जाता है, फायरिंग होती है और उमेश पाल को मार दिया जाता है, जिसका कोई लेना देना नहीं होता है इस केस से। तो एक कहते हैं ना कि विपरीत विपरीत काले अपराध, मतलब एक कहावत है ना कि जब प्रॉब्लम आती है तो इंसान का सर चकरा जाता है, तो वही यहाँ पे हुआ। बेवजह से उसको मार दिया जाता है और जो मरता है तो जो सीसीटीवी फुटेज होता है वो वायरल हो जाता है, वो हर जगह दिखने लगता है। और ये साफ साफ देखा गया कि जो गुड्डू मुस्लिम है और जो असद है, ये लोग इसमें शामिल थे। असद मुख्तार अंसारी का बेटा होता है और यह बात पूरी तरीके से फैलने लगती है। तो बात तो चलिए फैलती है कि उसने खून किया है, तो सारी चीज़ें वैसी ही होती जैसे एक अपराधी के साथ होता है। लेकिन एक गूंज उठती गूंज उठती है कहाँ पे, सभा में। वहाँ पे अखिलेश यादव होते हैं और योगी जी होते हैं, और वहीं पे मामला तूल पकड़ता है और एक गरज उठती है कि मिट्टी में मिला देंगे। यहाँ तक कि जो उनकी पत्नी है परवीन, वो खुद भी बोलती हैं कि योगी जी से ज़्यादा खतरनाक तो अखिलेश हैं, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, हड़काया था। तो ऐसे भी आरोप लगे। अब क्या होता है, जब वहाँ पे कसम खाई जाती है मिट्टी में मिलाने की, तो यह बात बहुत तूल पकड़ती है और कहीं ना कहीं लोगों को एक अंदाज़ा लग जाता है कि अब कुछ ना कुछ तो होने वाला है।
और उसके बाद क्या होता है कि सबसे पहले आप देखेंगे कि सबसे पहले जो योगी जो योगी सरकार होती है वो अतीक को वहाँ से बुलाने की कोशिश करती है। दूसरी तरफ जो इनका बेटा होता है असद, गुड्डू मुस्लिम, ये लोग भाग गए होते हैं। लेकिन कुछ दिन के बाद ही खबर आती है कि जो ड्राइवर थे, ठीक है, इन लोगों को मार दिया जाता है। और उसके कुछ दिन बाद ये खबर आती है कि जो Atiq Ahmad का बेटा है असद, उसका भी इंकाउंटर कर दिया जाता है। गले में एक गोली, सर में दो गोली और उसकी मौत हो जाती है। और जहाँ जैसा कि मैंने बताया जो मसारी जगह था वहाँ पे इसकी लाश को दफनाया जाता है, लेकिन जो Atiq Ahmad होते हैं उनको वहाँ पे नहीं लेके जाया जाता है, उनके भाई को भी नहीं लेके जाया जाता है। और जब उनसे सवाल भी पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि नहीं लेके गए तो हम नहीं गए। और उसी दौरान उन पर फायरिंग होती है। फायरिंग कैसे होती है हम बाद में समझेंगे, लेकिन पूरा मामला क्या था? मामला ये था कि जो गवर्नमेंट थी, जो कोर्ट था, उन्होंने क्या किया था, अलाउ किया था कि जो Atiq Ahmad है इनका प्रॉपर मेडिकल चेकअप होते रहना चाहिए। तो जब भी इनको मेडिकल मेडिकल चेकअप होता तो इनको हॉस्पिटल लेके जाया जाता था। तो वही माहौल होता है, मीडिया भी वहाँ पे होती है और वहाँ पे तीन लड़के आ जाते हैं। आपने नाम सुना ही होगा, लवलेश, सनी और अरुण अरुण। और जैसे ही उनसे सवाल पूछा जाता है वो गुड्डू मुस्लिम का नाम लेते हैं, उसी दौरान उन पे गोलियां चला दी जाती हैं। और जब ये देखा जाता है मीडिया में सारा कुछ रिकॉर्ड होता है और ये देखा जाता है कि महज उनकी उम्र जिन्होंने शूट किया है 18 साल से लेकर 22 साल तक की थी। और यह चीज़ देख के लोग डर जाते हैं। क्यों डर जाते हैं? क्योंकि एक अपराधी तो मरा था, लेकिन तीन अपराधी फिर से जन्म लेते हैं। और जब उनसे सवाल पूछा जाता है कि आपने इनको क्यों मारा, तो बोलते हैं कि हमने इनको इसलिए मारा क्योंकि हमें अपना नाम बनाना था। अब ये मामला बहुत ज़्यादा तूल पकड़ने लगता है और कई सारे सवाल उठते हैं, लोग डरते भी हैं। और पहली बार जो लोग होते हैं ये देख के डर जाते हैं कि जो सबसे खतरनाक जानवर अगर होता है वो शेर नहीं इंसान ही होता है। शेर तो फिर भी मौत से डर जाता है, लेकिन इंसान अगर अपने आप पे आ जाए तो मौत से भी नहीं डरता है। सोचिए जरा उनकी उम्र क्या होगी, 18 से 22 साल, उन्हें कुछ पता भी नहीं होगा, लेकिन इसके बावजूद भी उनके अंदर कोई डर नहीं था। उनको पता भी, शायद उनको अंदाज़ा भी नहीं था वो कितने बड़े माफिया को मारने जा रहे थे। और बहुत सारे इस पर सवाल उठते हैं कि आखिर यह तीनों एक दूसरे एक दूसरे को जानते तक नहीं हैं, फिर तीनों यहाँ पे कैसे आए? बहुत सारे सवाल उठते हैं, बहुत सारे लोग लॉ एंड ऑर्डर पे सवाल उठाते हैं। और इस तरीके से जो Atiq Ahmad होता है, जिस जिसने इतना बड़ा साम्राज्य बनाया, ग्यारह हज़ार करोड़ का साम्राज्य बनाया, जो कक्षा आठ से लेके कोयला कोयला बेचने का काम शुरू करता है और इतना बड़ा दबदबा बनाता है, बाहुबली जिसे कहा जाता है, और एक गलती की वजह से उसका सारा साम्राज्य मिट्टी में मिल जाता है। तो आप ज़रा सोचिए जो माफिया होंगे, जो बाहुबली होंगे, उनकी हालत क्या होगी इस वक्त। और ऐसे ही बहुत सारे सवाल उठते रहे। तो क्या कहानी आगे होगी, क्योंकि अभी जो Atiq Ahmad है इनके दो बेटे हैं, इनकी वाइफ अभी है, आगे क्या कहानी होगी? क्या जुर्म की दुनिया में जो इनके दोनों बेटे हैं वो भी आएंगे, क्या वो बदला लेंगे? अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता है। लेकिन अगर ये कहानी आगे बढ़ेगी तो फिर से हम इस कहानी को वापस लेके आएंगे क्राइम वर्ल्ड में। दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you so much.